आपका रिप्लाई माननी मंत्री जी उप सभापती महदे सबसे पहले तो मैं सभी माननी सदस्यों का भाड़ ब्यक्त करता हूँ जिनोंने बहुत अच्छे अच्छे सुझाव भी दिये और बिल जो लाया गया है उसके विशेस्ताओं को भी लेखित किये हैं एकाद्व सदस्यों ने समर्थन करते हुए थोड़ी सी चिंता ब्यक्त की है उस पर यूँ मैं प्रकास डालूँँगा एक सी आने एक राष्ट्रिय तथा आंतरिक सुरक्षा का लूने इसको महत्व देने की जरूत है जिसका प्रमुख उद्देश या सुनिश्चित करना है कि विदेशी धन भारत के सार्ज्वनिक जीवन या राजनेतिक और समाजिक बिमर्ष पर हावी न हो जाए इसका मुख उद्देश है अद्यक्ष मौदै माने प्रधान मंत्री जी हर प्रकार से भारत को सुरक्षित और मजबूत रखना चाहते है भारत के सस्वी प्रधान मंत्री आधरनिये नरे नर्मोदी जी इस देश की हर व्यवस्थाओं में स्वक्ष्टा लाना चाहते है पारदर्शिता लाना चाहते है इसके लिए हर छेत्रों में विभिन कदम उठाये जा रहा है उसके साथ एटसी आड़े में भी पारदर्शिता हो इसका सही उप्योग हो इसको ख्याल रखते हुए या संसोधन प्रस्तावी थे भारतिये सुरक्षा लोगतंत की सुरक्षा मोदी सरकार की प्रमुक्ता भी है विसेश्ता भी है आक मिमर भारत के लिए जरूरी भी अध्यक्ष स्वापती मोदे मान्ये ग्रीमंत्री अधरनी अमिस साजी उनका आगर होता है कि NGO समाज की बिसेश्ट आवसक्ताओं को पूरा करने के लिए इमानदारी से अपना योगदान दे विदेशी अविधाय के ब्याय में पारदर्शिता लाना और सही उद्देशो और जिस कारे है तू विदेशी अविधाय प्राप्त किया जाता है उसी उद्देशों के कार्ज में यह व्याय हो जो इसमें संसोधन प्रस्तावित है उसके बिसे में मैं थोड़ा चर्चा करना चाहूंगा उपसवा कतिम हो दे लोक सेबक को जोड़ा जा रहा है जिस पर कई माने सदस्यों ने बड़ी असपस्ता से अपनी बात रखी है पहले भी लोक सेवक की जो परिवासा है उस परिवासा में पहले भी लोक सेवक का एक पार्ट इसमें समहित था लेकिन उसके कुछ पार्ट जो छुट जा रहे थे उसका इसमें समाबेस किया गया है उसको परिवासित किया गया है भारते दंड संग्धिता की धारा 21 के अंतरगत पडिभासित सब्द लोकसेवक को एपसी आरे 2010 की धारा इर एक गव में जोड़े जाने का प्रस्तावाई दूसरा प्रस्ताव उपस्वापति महदे जो विदेशी अविदाय है को एक इकाई या गैर सरकारी संग्धन से दूसरे संग्धनों में हस्तानांत्रित किये जाने को बर्चित किये जाने का प्रस्ताव है ताकि उसका दुरुपयोग और बिचलन रोका जा सके उपस्वापति महदे होता यह था कि जो संस्था विदेशी अविदाय पराप्त करती थी तो उसका जो प्रोजेक्ट जमा करती थी और जिस कारे के लिए लेती थी वह दूसरे संस्थानों में हस्तानांत्रित करने से वह अपने मुल कारें से भटक जाय करता था उसका जैसा अरुन सिंग जी बता रहे थे कि ट्रैकिंग भी बहुत मुश्किल होता और वह पैसा अंत तक कहां तक चला जाता था जिसका बहुत चिंता सरकार को होती रही है इसी सदन्वे महोदे इसी राज सभा में 19 अगस्ट 1910 को जब यह विध्यक लाया गया था तो उस समय के तात कालिन ग्रही मंतरी मानी चिदंबरम साहम ने एक चिंता व्यक्त की थी मैं उन्हीं की सब्दों को मैं इहां बोल रहा हूं चिदंबरम साहब की जो चिंता थी वह यह थी और उन्होंने जिसको ब्यक्त किया कि मेरी सबसे बड़ी समस्या यह है कि जब मैंने इस अधिनियम की समिक्छा की तो यह देखा गया कि संगम शंगठन विदेशी अंसदान की सुचना नहीं देते हैं बे लेखा फाइल भी नहीं करते हैं इसका अर्थ यह है कि कहीं न कहीं गरवरियां हो रही है उन्होंने तो इतना तक कहा कि जो रासी प्राप्त उस्समें की जा रहे थी वह लगभग 20,000 करोड का था और उन्होंने असपस्ट सब्दों में कहा कि 20,000 करोड में से 10,000 करोड रासी कहां गई कहां खर्चवा उसका न कोई लेखा जोका था न कोई अता पता था इसलिए उस समय भी संसोदन पर बिल लाने पर जोड़ दिया गया था और उस समय 2010 में जब यह बिल लाया गया था तो बहुत हीं पक्छ और भी पक्छ ने इस पर एक अच्छी चर्चा कर एक साकारात्मक चर्चा कर इस विद्यक को पारित किया था और उसके बाद समय के अनुसार और संगठनों के गतिवीदियों के अनुसार कुछ आवसकता है जब महसूस होती है तब कुछ संसोदन आवसक हो जाता है उसी आवसकता के महसूस होने के कर या संसोधन प्रस्तावित है अध्यक्ति मोदे धारा आठ ए को संसोधित करते हुए प्राप करता इकाई द्वारा अपने प्रसासनिक कार्य कालापों पर सुकृत वै की उचतम सीमा को एक वर्स में प्राप्त कुल विदेशी अविधाय के पचास प्रतिस्यत से घटा कर 20 प् अधिक्तम नीधियां इकाई के मुख कार कलापों के लिए उपलब्धों और अधिक बेतन भब इमारत कार्यालें आलिसान बहनों आधिके नीधियों में उपलब्धता कम की जा सके जब यह चर्चा हो रही थी तो उस समय भी सदन में कई मान्य सदस्यों ने पचास परतिस्षत का जब प्रस्ताव आया था तो उन लोगों ने अपनी इच्छा व्यक्त की थी जिसमें परसांत चप्टर जी जी जो बेश्ट बंगाल से आते थे राज सभा के मानिय सदस थे रुद्र माधो रे लोक सभा के सदस थे प्रबोत पांडा जी जो उरिसा य प्रस्ताव प्रस्ताव लाने की इक्छा ब्यक्त की थी अभी मानिये सदस्वाला क्रिस्ण जी इस पे चिंता उन्होंने जो ब्यक्त की है निश्ट रुक्सूस पर हम फ्रास्पस्त करना चाहेंगे कि यहां खर्च ब्यक्त कम करने से जो प्रभाव नहीं पड़ेगा और ज्यादा रोजगार सिर्जी ठुगे और दूसरा उन्होंने जो चिंता ब्यक्त की किससे भय पैदा होगा ना या विध्यक NGO के खिलाफ है ना इससे कोई भय पैदा ही होगा ना इसके माद्यम से किसी को भय करने की जड़वत है यहां भी सही है कि बहुत अच्छे अच्छे NGO हैं और अच्छे अच्छे मानवता के पक्ष में काम करते हैं रचनात्म कामों में पैसों का बै करते हैं कई अच्छे अच और देशवाश्यों की हित्मित दिये इसमें कहीं कोई सक नहीं है और जब यह संसोधन है अच्छे NGO के हित्में उसके सहयोग के लिए है ताकि जब उसके सामने यह बाताती थी कि एक NGO ऐसा है जो कुछ ना करके भी अंसदान पराप्त करता है विदेशी अविदाय पराप्त कर कहीं उसके भाव में यह बात चूट करती थी अध्यक्ष मोदे बरतमान में विदेशी अविदाय पराप्त करने के लिए किन्द सरकार से अग्रिम अनमती लेने वाले किसी इकाई के बैंखाते को तत्काल फ्रिज करने का कोई प्रधा नहीं है जिन मामलों में अधिनियम का उलंगन देखा जाता है और आगे अधिक उलंगन रोकने के लिए तात कालीन उपायों की जुरत होती है एक संचिप्त जाच के बाद ऐसे गैर सरकारी संगठन के बैंखातों को फ्रीज करने में किन्द सरकार सक्षम बने इसलिए धारा एक गारा दो के तहद एक संसोधन प ऐसा प्रद्धाम धारा 13 के अंतरगत पहले ही से मौजूद है जिस मामले में इकाई ने किन्द सरकार को पंजी करन पड़वां पत्र दिया है एक विवस्था जो पेरर अनमती लेकर जो होती है अगरीम अनमती उसको बैंक फ्रीज करने करना जरूरी होता है जब उसमें कान का उलंगन करती है तो उसकी कई प्रकार की जांच की प्रक्रिया और के लिए बैंक को बिना फ्रीज किये हुए यह सब्भम नहीं हो पाता है इसलिए यह भी प्रस्ता लाया गया है अध्यक्ष मोदे आधार कार्ट के विश्य में चर्चा आई है गैर सरकारी संगठन के सभी पदाधिकारियों मुख पदाधिकारियों के आधार नमबर प्राप करने के प्रधान के लिए अधिनियम में एक नई धारा बारा का जोड़ने का प्रस्ताव है ताकि इन पदाधिकारियों की सही पहचान को बाहर लाया जा सके विदेशियों के मामले में उनकी पासपोर्ट की संख्या या उसका OCI कार्ड संख्या परदान की जाएगी जो अनभव किया गया वह यह अनभव था कि पहचान पत्र पहचान अपनी छुपायने की कई संस्थाओं ने प्रयास विक्यार उसमें सफलता विप्राप की और गड़वरी का यह कारण भी होता था उसके मन में कोई भई नहीं होता था चुकि उसकी पहचान अस्थापित इसके लिए यह प्रस्ताव प्रस्तावी थे इसके लिए विश्यष्ट पहचान भारते विश्यष्ट पहचान प्राधिकरन यू आई डी ए आई तथा मिटी एलेक्ट्रोनिकी और सुचनाव प्राध्धोकी की मंत्रालैस से इस पर विचान लिया गया और तत्पस्चात य ज़ज कहा जाता था कि उसके आदेश के अनरूप नहीं है या पूरी तरह से सुप्रीम कोट के आदेश के फैसले के अनरूप है और सुप्रीम कोट ने कहा था कि जब किसी इस परकार की बिशिष्ट पहचान को अस्थापित करने के लिए आधार काट की अवसकता हो तो एक का स्ताबित है वो कहीं से भी उस आदेश से अलग नहीं है अदेश मौद किसी एसोशेशन के पंजी करन परमान पत्र को निरस्ट करने के लिए धारा तेरक के तहर कुछ जाज परताल अधिनियम के अंतरगत प्रदत छे मा की समय सीमा के भीतर पूरी नहीं हो सकती है ऐसे एसो पूरी करने के लिए 180 दीन की अत्रिक्त अबदी के लिए धारा तेरह में एक संसोधन प्रस्तावित कई बार उप्षवापती मोदे छे महिना में जाज प्रकिरिया पुर नहीं हो पाती थी जिसके कारण कई बाधाय उत्पन होती थी और उस बाधाओं को दूर करने के कर एक सोपचासी दिन लगे हो सकता है कि 200 दिन लगे लेकिन अधिक्तम इसको लगमग एक बर्स की अबदी में पूरा करने का एक प्रस्ताव इसमें प्रस्तावित अधिक्ष मोदे एक बहुत उदारी करन नीती पॉलिसी इसमें प्रस्तावित क्या है कि जो NGO सरेंडर करना कि उसकी एक नई धारा 14 कहतों जोडते हुए पंजी करन प्रमान पत्र के स्वैक्षिक अभै अभैपर्ण की अनुमती देना प्रस्तावित है ताकि उसका भैकल्पिक और नॉन एस्टिंग मैटिक फॉर्ड प्लोजर सुगम बने आ जा सके पहले क्या होता था कि कुछ संस् दो हैं पैसा लेती थी काम कर देती थी लेकिन बाद मास्क्चम नहीं होता था तो चाहता था कि हम इसको सालिंडर करतें तो इस तिति में बहुत जत्रिल प्रकिरिया थी अगर कि तरह से कहे कि वैसे संस्थाओं के पाओं मे जंजीर कर जाता था तो pun जेलने पैदा कर दित Doctor और वह एक ठकान महसुस करता था उसको उदारी करन के तहट सरेंदर की जो प्रकिरिया अपनाई गई है 14 का जोड़ते हुए ताकि उसको एक सरल विधी से सरेंदर कर सके और उसमें यह भी है कि जब वह सरेंदर करता है तो उसके द्वारा जो भी एसेट त्यार किये गए उसकी प्रपटी वह अपनी नीजी कोई प्रपटी नहीं होती है वह पब्लिक प्रपटी होती है इसलिए उसको किसी भी राज के किसी भी राज में वहां के ग्री सचीप के अंतरगत उसको उसके देख रेख और निगरानी निरने लेने का उसको प्रभधान भी इसमें एक नविनी करन के पहले उप्युक्त जाज के लिए परस्तावित है अधिनियम धारा सोला के अंतरगत एस्वोसेशन की पंजी करन पड़मान पत्र के नभी करन से पहले केंद सरकार को ऐसी जाज करने जैसा हुआ उचित समझे में सक्षम बनाने के लिए असनसोधन कि जब हम किसी का रिनिवल करते थे तो उसकी जाज की कुवा पांच बरसु में वह अपनी गतिवीदिया कैसे चलाया पैसे का उपयूग कैसे किया कहिद्र उपयूग तो नहीं किया उद्देश से तो भटका नहीं तो इसलिए जब उसको उसका जब हम नभी करन करने की बा के बाद हम उसको उसको फिर हम लाइसेंस दे ताकि पीछे अगर कोई गरवडिया किया है तो वह भी जाज के करम में आ जाए और कहीं किसी को गलत बने गलत उद्देश रखने वाले को लाइसेंस न मिल जाए इस उद्देश से यह प्रस्तावित है कि नभीनी करन के पहले उपिक्त जाज की जाए अध्यक्त मौदै 17 के अंतरगत यह प्रफधान करने के लिए एक संसोधन प्रास्तावित की आजारा है कि परतेख एसोसियेशन गैर सरकारी संगटन को विदेशी सरोतों से विदेशी अविधाय प्राप्त करने के लिए नई दिल्ली में भारतिय स् खां में एक दूसरा एक सी आर एक खाता खोलने का विकल्ट भी है जिसमें भारतिय स्टेट बैंक के बिनिट दिस्ट एक सी आरे खाते में प्राप्त विदेशी अविदाय को तत्कार ट्रांस्पर किया जा सके साथ ही अपनी मर्जी के एक या उससे अधिक बैंकों में एक उससे अधिक उप्योविता खातों के संचालन की अनमाती देना जारी रहेगा जो पहले से अधिक मोदे एक सवाल है हां अपने शौप अंदास गुप्ता जी भी इस पर चिंता ब्यक्त कर रहे थे लिए कि इसका कारण है एक तो की सरकारी बैंक है दूसरा है कि एस्वी में सब से ज़्यादा है और यह कहें तो हर जगह है और इसलिए दूसरा क्या है कि उसमें इतना स करन है कि इसमें डिल्ली के ए शवी आई में वएंग खाता के लिए उसको दिल्ली आने की जरूत नहीं है इस वी आई में खोलने के लिए जो उनके निकटम आई की साखा ही औहीं कागज को जमा करेंगे, ओहीं उसका इन्विस्टिकेशन होगा, जो प्रता जफोलने की बैंक खाता खोलने की जो प्रकिरिया तो इस प्रक्रिया को ओ ही पूरी कर ली जाएगी और ओही बैंक एहां के बैंक से एकांट नंबर प्राप्थ कर वहां संग्ठन को वा SBI का बैंक खाता प्राप्थ करा देगा आने की जरुत नहीं है जिस प्रकार से अपने यहां आकर फिर ट्रांसफर जो उनके अस्थानिय बैंक में जाएगा उसमें कहीं कोई रुकावट नहीं उसके लिए कहीं कोई जटिलता नहीं सरलता है और उसमें कोई बिलम भी नहीं होना है उसका मुख कारण क्या है कि जो भारी मातरा में पैसे आते हैं तो यहां उसको बिवस्थित रखने के लिए उसकी जानकारी सरकार को रहे इसके लिए एक यहां बिवस्था की गई उनको उसमें दिक्कत क्या है बैंक में अगर दिल्ली में विदेशों से जो अविदाय आता है वहां आने के साथ साथ ही वहां उसके अस्थानिये साखा में अस्थानांतरी तो हो जाएगा तो न दिल्ली आना है न पैसा आने के बाद उहां ट्रांसफर होने में बिलंबोना है लेकिन सरकार को सुविदाया होगी कि यहां पैसे कट्रेश उसकी ट्रेकिंग और उसका उपयोग उसका मॉनेटरिंग उसका इस परकार की विवस्था के लिए यहां एक विवस्था ला जहना चाहूंगा कि यहाँ निश्चित लूप से पारदर्शिता लाने वाला ये बिल ने एंजियो की खिलाब है यह ना किसी के अहित में हैं यह जरूर है कि ओएसी संस्था को जरूर थोड़ा बुरा लगेगा जो पारदर्शिता को नहीं चाहते हैं लेकिन ओएसे एंजिय से जणहित में काम करने वाले वह एसी सारी संस्थाओं को यह सहयोग करने के लिए यह संसोधन है इसलिए हमानिये सथर क्ट्रों या बिनति करते हैं कि आप इस संसोधन को जो एक राष्ट्रिय और आंत्रिक सुरक्षा कानूं के रूप में भी है इसके उद्देश के पूर्ति के लिए भी इस संसोधन को यहां पारित करने की पिपा करें धर्नेवाद मंत्री जी